दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं एडू BAGICHA। कल हम लोगों ने Digestive system के एक पार्ट वन भाग को अपलोड किया था, जिसमें हम लोगों ने माउथ कैविटी और फूड पाइप के बारे में पढ़ा था। माउथ कैविटी और फूड पाइप के बारे में हम लोग पढ़े थे, डिस्कस किए थे। आज हम लोग देखेंगे stomach के बारे में कि stomach क्या है, इसका क्या फंक्शंस है, ये कैसे कार्य करता है बॉडी में, कैसे भोजन को ये पचाने में हमारी मदद करता है, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। तो आइए देखते हैं। इस stomach को अगर हम निकाल कर एक अलग सा फिगर में देखें तो यहाँ इस फिगर में देखते हैं, ये stomach है। stomach में सबसे पहली बात हमको क्या देखना है कि इसमें भोजन जो है चार घंटे तक रहता है। चार घंटे तक भोजन इसमें रहता है, चार घंटे तक रहता है। इसी stomach के तीन पार्ट बने हुए होते हैं। देखिए यहाँ पे हम डॉटेड लाइन से इसको हम दिखा भी दिए हैं कि यहाँ यहाँ एक, एक पार्ट, दूसरा और तीसरा। इसी सारे तीनों पार्ट को हम लोग अभी समझेंगे कि क्या है, कैसा इसका वर्क है। आइए देखते हैं। ये जो पहला पार्ट है, ये जो है फर्स्ट वाला, इस, इसी फर्स्ट पार्ट को हम लोग cardiac कहते हैं। Cardiac कहेंगे। Cardiac का काम क्या है, तो ये सबसे पहल, सबसे पहले ये सबसे ऊपरी भाग है, stomach का सबसे ऊपरी भाग है। उसके बाद यहीं पे HCL का निर्माण होता है। HCL जो कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, इसका निर्माण यहाँ पे होता है और इसको हम लोग जीवाणुनाशी भी कहते हैं। अब जीवाणुनाशी क्यों कहेंगे, समझ लेते हैं। हम लोगों ने पहले पढ़ा था पार्ट वन में कि, अ, लाइसोजाइम पाया जाता है लार में, शैलिबा में, और वो लाइसोजाइम एक एंजाइम है जो कि भोजन में व्याप्त जीवाणुओं को मारने का काम करता है। लेकिन कुछ ऐसे जीवाणु जो कि बच जाते हैं, लाइसोजाइम से नहीं मरे होते हैं, तो वो डायरेक्ट फूड पाइप के रास्ते आ जाते हैं stomach में। तो stomach उसको क्या करता है, यहाँ पे HCL है, HCL उसको पकड़ के बहुत अच्छी तरह से उसमें मतलब घुस घुस के एक एक जीवाणु को पकड़ पकड़ के उसको मारता है। मारने के साथ ये HCL जो है भोजन में पूरी तरह से मिल जाता है। पूरी तरह से मिल जाने के चलते हमारे भोजन को सुपाच्य होने में बहुत मदद करता है। तो इसलिए इसको जीवाणुनाशी हम कह सकते हैं। Cardiac नाम है फर्स्ट पे वाले का। सेकंड जो ये कांटे नुमा संरचना आप लोग देख रहे हैं फिगर में, ये कांटे नुमा संरचना है। इसी पार्ट को, ये सेकंड पार्ट को हम लोग क्या बोलेंगे, fundic बोलते हैं। इसको हम लोग fundic बोलते हैं कि fundic का काम देखते हैं। तो ये सबसे पहले एक समझने के लिए कि ये कांटा नुमा संरचना होता है और इसी कांटे नुमा संरचना को ruzy बोला जाता है। क्या? Ruzy, ruzy बोलते हैं, जो कि यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है, ruzy बोला जाता है। ये सेकंड पार्ट है।
ठीक है। अब ये ruzy का देखिए काम देखिए, ये कांटेनुमा संरचना है, खड़ा रहता है। खड़े रहने पे क्या होता है कि कोई भी भोजन है, कोई भी भोजन जब यहाँ पे आता है बोलस के फॉर्म में, तो यहाँ आता है तो इस कांटेनुमा संरचना से टकरा कर ये इधर नहीं आ पाता है, इधर ही रह जाता है, जिसके चलते HCL उस भोजन में बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो जाती है। ठीक है। और एक ruzy का एक और हम काम देखते हैं, जब कभी हम लोग फास्टिंग किए हुए होते हैं या जब कभी खाली पेट रहता है, उस समय ऐसे झुकने पे या फिर कोई काम करने पे पेट में चुभन जैसा महसूस होता है, तो हम लोग कहते हैं क्या कि भूखे पेट गड़ रहा है, भूखे पेट दर्द कर रहा है, चुभन हो रहा है। एक्चुअली वो क्या होता है, यही ruzy है और ये भी सामने वाला जो मांसपेशीय का ही बना है दीवार, तो ये दीवार इस ruzy में आ करके और ऐसे सटता है, सटने के समय चुभन महसूस होती है, जिससे हम लोग कहते हैं कि खाली पेट है, भूखे पेट दर्द कर रहा है। एक्चुअल में होता यही है, लेकिन जैसे हम लोग खा लेंगे तो ये जो मांस की पोटली है ये ऐसे फैल जाएगी और फैलने के साथ ruzy इस दीवार से अलग हो जाएगी और पेट नहीं गड़ेगा, नहीं चुभेगा। समझ गए? तो ये होता है fundic. ठीक है, यही खाली पेट होने पर यह चुभता है, जिससे के चलते हम लोग ऐसा कहते हैं। ये थर्ड वाला जो है इसी को हम लोग pyloric कहेंगे। ये हाँ इम्पोर्टेंट है, इसको समझने पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि ये pyloric जो है ये क्या करता है। pyloric जो है ये गैस्ट्रिक जूस देता है, जो कि liver से बनता है और ला करके इसी में देता है, इस pyloric में। अब देखिए गैस्ट्रिक जूस का काम क्या है। गैस्ट्रिक जूस चूँकि ये क्षारीय होता है, ये बेस फॉर्म में होता है। हम लोग पहले देख लिए हैं कि ये एसिड फॉर्म में है HCL और यहाँ बेस मिल रहा है, तो we already know that कि एसिड प्लस बेस, अगर एसिड देखें, एसिड और इसमें बेस अगर देख लिए, दोनों अगर मिल जाता है तो रिजल्टेंट जीरो हो जाता है। यानी कि अम्ल और क्षार अगर मिल जाए, अम्ल मिल जाए और क्षार मिल जाए, तो अगर ये दोनों मिल जाएगा तो इसका रिजल्ट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आइए इसको हम एक दूसरे एग्जाम्पल से देखते हैं। जब कभी हम लोग बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड खा लेते हैं आ, या ओवरडोज खा लेते हैं कभी कभार, आप लोग भी खा ही लेते होंगे कभी कभी, तो जब ओवरडोज कोई खा लेता है तो उस कंडीशन में क्या होता है कि HCL तो पूरा रूप से मिल जाता है भोजन में, लेकिन वहाँ पे बेस की मात्रा जब कम पड़ जाती है तब हमें एक अजीब सा डकार आता है, जिसको हम लोग खट्टा डकार या गांव में हम लोग क्षेत्रीय भाषा में धुआइन ढकार कहते हैं। सुने होंगे आप आप लोग बुजुर्गों लोगों से। तो धुआइन ढकार आता है, तो उसके लिए देखिए उसके लिए क्या करना होता है, हम लोग हम लोग क्या करते हैं, हम लोग तो बहुत इजीली वे में काम करते हैं, लेकिन अगर साइंस के भाषा में कहा जाए तो वैसा कंडीशन हो तो हम लोग को मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड पी लेना चाहिए। भाई मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड कहाँ मिलेगा? तो देखिए यही मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है M G O S two. तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड अब सबके घरों में तो लेबोरेटरी है नहीं कि मैग्नीशियम मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड लेगा, लेकिन ये इसका टेक्निकल नेम है, ये इसका केमिकल नेम है। जब इसका कॉमन नेम हम सुनेंगे तो बहुत इजी लगेगा। इसी का कॉमन नेम होता है इनो। इनो जो कि हर एक गांव के एक छोटा सा किराना दुकान में भी मिल जाएगा। और जैसे हम लोग इनो पियेंगे, चूँकि ये बेस फॉर्म में होता है, ऑलरेडी हमारा यहाँ HCL मिला हुआ है, तो इस HCL यानी अम्ल और यहाँ बेस मिल जाएगा क्षार, मिलकर रिजल्टेंट जीरो हो जाएगा और धुआं डकार आना बंद होकर भोजन सुपाच्य होने चालू हो जाएगा। समझ गए? चलिए ये गैस्ट्रिक जूस है। आते हैं हम लोग यहाँ पे, गैस्ट्रिक जूस है जो कि निकलता है इस लीवर से, ठीक है। अब इस गैस्ट्रिक जूस में दो तरह के एंजाइम पाए जाते हैं। पहला रेनिन, रेनिन पाया जाता है और दूसरा पेप्सिन। अब इस रेनिन का काम देखते हैं। रेनिन जो है दूध को दही के रूप में बदल देता है, यानी पीजिएगा दूध और कन्वर्ट कर देगा दही के रूप में। कौन? रेनिन। आप लोग एग्जाम्पल देखे होंगे, छोटे बच्चे ऑब्वियसली सबके घर में होंगे, तो छोटे बच्चे जब दूध पीते हैं, उनको दूध पिलाया जाता है मम्मी के द्वारा, तो पीता है दूध, लेकिन जब कभी वोमिटिंग करेगा तो देखिएगा दही जैसा टुकड़ा टुकड़ा जैसा करके निकलेगा। क्यों निकलेगा? अरे पिया दूध दही कैसे हो गया? इसीलिए हो गया क्योंकि उसमें रेनिन है, रेनिन का फॉर्मेशन हो रहा है और रेनिन इस दूध को दही के रूप में कन्वर्ट कर दिया। अंडरस्टैंड? चलिए अब देखते हैं पेप्सिन के बारे में। पेप्सिन क्या करता है? तो हमारे भोजन में जितने भी protein पाए जाते हैं उस सारे protein को pepton में बदलने का, protein इतना मतलब जटिल पदार्थ है कि वो डायरेक्ट protein का पाचन नहीं हो जाता है, protein का स्टेप वाइज स्टेप वाइज पाचन होता है। तो जब हम protein को देखेंगे तो इस protein को पेप्सिन में बदलता है। ये पेप्सिन जो है ये protein को pepton फॉर्म में बदल देता है। protein को किस फॉर्म में बदलता है? pepton फॉर्म में। कौन? पेप्सिन। और ये पेप्सिन निकला किससे? तो गैस्ट्रिक जूस से। गैस्ट्रिक जूस कहाँ? pyloric फॉर्म में, यानी ये थर्ड वाला फॉर्म में ये दिया है। ये सेकेंड फॉर्म हो गया, ये फर्स्ट वाला हो गया। थर्ड फॉर्म में pyloric मिलता है, इसी pyloric में गैस्ट्रिक जूस जिससे कि रेनिन और पेप्सिन मिलता है। रेनिन दूध से दही में बनाता है, पेप्सिन protein को pepton में कन्वर्ट करता है। समझ गए?
चलिए स्टोमक का काम हम लोग का यहाँ फिनिश हो जाता है। उसके बाद जस्ट उसके आगे बढ़ते हैं तो हमको ये लीवर मिलता है। लीवर के बारे में समझते हैं। लीवर जो है पित्त का निर्माण करता है। लीवर जो है पित्त का निर्माण करता है। ध्यान दीजिएगा, पार्ट वन में भी हम बताए थे कि सबसे बड़ी ग्रंथि यानी शरीर की, ह्यूमन बॉडी की सबसे बिगेस्ट ग्लैंड जो है वो लीवर को बोला जाता है। ठीक है, तो इसको ध्यान दीजिएगा। एक छोटा सा ट्रिक हम लिख देंगे साइड में, आ, अगर ध्यान रखिएगा इसको। ये ट्रिक है, छोटा पिया बड़ा लवर। अब देखिए ये ट्रिक है, इससे कैसे निकलता है। छोटा पिया, पिया यानी पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, इसको इंग्लिश में पिट्यूटरी कहते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड। और लवर से हो जाएगा लीवर यानी यकृत। तो पूछा कि छोटा कौन, सबसे छोटी ग्रंथि कौन, तो पीयूष ग्रंथि, या सबसे बड़ी ग्रंथि कौन, तो लीवर। याद भी रहेगा ट्रिक के माध्यम से आप लोगों को, भूल नहीं पाएंगे। तो चलिए लीवर हम लोग समझ गए। लीवर जो है पित्त का निर्माण करता है। जो बाइल होता है, पित्त आप लोग देखे होंगे, आ, कभी चिकन कटिंग सेंटर पे जाइएगा तो चिकन जब कटता है तो उसके अंदर एक पित्त हरे रंग का एक होता है, उसको बहुत ही सावधानी से निकाला जाता है, क्योंकि वो बेस है और इतना स्ट्रांग होता है वो कि अगर वो फूट जाए तो पूरा चिकन खराब कर देगा, तो इसलिए बहुत ध्यान से उसको निकाला जाता है। तो ये पित्त का निर्माण कौन करता है, लीवर। अब आते हैं gall bladder. ये छोटा सा जो आपको दिख रहा है gall bladder, इसको पित्ताशय बोलते हैं। पित्त को स्टोर करता है। पित्ताशय का काम क्या है, पित्त को स्टोर करना। लेकिन देखिए यहाँ ऑब्जेक्टिव में आप लोग फंस सकते हैं। ऑब्जेक्टिव में पूछेगा पित्त का निर्माण कहाँ होता है। क्वेश्चन है पित्त का निर्माण कहाँ होता है। ऑप्शन में ए नंबर पे रहेगा पित्ताशय। स्टूडेंट मोस्टली क्या करते हैं कि अरे पित्त पूछ रहा है, पित्ताशय है, चलिए पित्ताशय लगा देते हैं, गलत हो जाता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, कंफ्यूजन नहीं रखना है इसमें कि पित्त जब है, पित्त का निर्माण कहाँ होगा, तो लीवर में होगा। पित्त का निर्माण कहाँ होगा, लीवर में होगा। यहाँ देखिए ये gall bladder जो है इसी को पित्ताशय बोलते हैं। पित्ताशय में ये पित्त को स्टोर किए हुए रहता है, न कि वहाँ निर्माण होता है। अब बात समझ में आ गई, पित्ताशय में पित्त को स्टोर किया जाता है, जबकि निर्माण बात पूछे तो लीवर में होता है। क्लियर। इसका पीएच वैल्यू देखेंगे तो पीएच वैल्यू इसका आठ होता है।
जो कि इसका नेचर जो है, प्रकृति है, क्षारीय होता है। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि सेवन उदासीन न्यूट्रल होता है, सेवन से कम अम्लीय एसिडिक होता है और सेवन से अधिक क्षारीय होता है। ठीक है, चलिए, तो ये भोजन को क्षारीय बनाएगा, ऑब्वियसली बनाएगा क्षारीय। और भोजन का एक सबसे बड़ी बात है कि भोजन तब तक नहीं पचता है जब तक वो क्षार उसमें नहीं आके मिले। क्लियर? तो भोजन को क्षारीय होना जरूरी है पचने के लिए। तो यहाँ पित्त देखिए कितना इम्पोर्टेंट रोल निभा रहा है हमारे पाचन में, Digestive system में। तो चलिए ये क्षारीय बनाता है। और एक और काम जो कि आगे भी हम लोग पढ़ेंगे और यहाँ भी देखते हैं, ये पित्त जो है फैट का पाचन करने में बहुत हेल्प करता है। फैट जो कि वसा होता है, ऑयली सब्सटेंस, उसका भी डाइजेशन में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल इसका होता है पित्त का। चलिए ये पित्त समझ गए। अब इधर आते हैं अग्नाशय, pancreas, इसको बोलते हैं अग्नाशय। अग्नाशय देखते हैं अग्नाशय में क्या है। तो आइए अग्नाशय देखते हैं। यह एक ग्लैंड है, ये भी एक ग्लैंड है, एक ग्रंथि है जो कि पूर्ण पाचक एंजाइम देता है। क्या देता है? पूर्ण पाचक एंजाइम देता है। कौन? तो यही अग्नाशय, pancreas. ये पूर्ण पाचक एंजाइम देता है जी ये, और एक ग्लैंड है, ये ध्यान रखना है। इसमें क्या होता है कि भोजन में जितने भी आ, शुगर होते हैं, यानी मिठास होती है, स्टार्च, ग्लूकोज वगैरह शुगर होता है ना, तो उस सब को यही क्या कर देता है, एब्जॉर्ब कर लेता है pancreas ही। यानी कि ये अग्नाशय ही भोजन से शुगर को एब्जॉर्ब करता है। अगर ये एब्जॉर्ब करना बंद कर दे तो हमारे बॉडी में शुगर की मात्रा ज़्यादा हो जाएगी, जिसके चलते इंसान जो है डायबिटीज़ का शिकार हो जाएगा, जिसको हम लोग आमतौर पे चीनी का बीमारी या शुगर का बीमारी कहते हैं। ठीक है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल है pancreas का। अग्नाशय जो है ये pancreas, ये जो है ये एक ग्लैंड है जो कि पूर्ण पाचक एंजाइम देता है, पूर्ण पाचक एंजाइम ये देता है। ये जो है भोजन में व्याप्त जितने भी शुगर के प्रोडक्ट होते हैं, शुगर वाले चीज़ जिसमें स्टार्च पाया जाता है, उस सारे शुगर वाले चीज़ों को ये एब्जॉर्ब करता है, जिसके चलते शरीर में शुगर की लेवल को बढ़ने नहीं देता है। अगर ये pancreas नहीं होता तो ये शुगर हमारे बॉडी में शुगर का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ जाता कि डायबिटीज होने का खतरा हो जाता। तो insulin जो है, insulin का निर्माण करता है ये अग्नाशय, और यही insulin की कमी हो जाती है जिसके चलते डायबिटीज हो जाता है। ठीक है, चलिए, तो ये डायबिटीज़ का कारण हम लोग समझ गए। फिर देखते हैं, यह एक तीन तरह का एंजाइम देता है। लेट नामक enzyme, L for lipase, lipase जो है वसा का पाचन करता है, फैट का, ये फैट का पाचन करता है। ए से एमाइलेज जो कि स्टार्च का पाचन करता है। इस वसा को हम लोग यहाँ भी देखे थे कि gall bladder में पीत जो है वो भी फैट का पाचन करता है और लाइपेज भी करता है। टी से tripsin, tripsin जो है protein, जो कि हम लोग पहले देखते कि protein को pepton में बदला था, अब यही protein का जो pepton वाला फॉर्म है उस pepton वाले फॉर्म से पेप्टाइड के रूप में बना दिया कौन, tripsin. ठीक है, क्योंकि protein एक जटिल पदार्थ है, उसको बहुत स्टेप वाइज स्टेप ही उसको पाचन किया जाता है, डायरेक्ट पाचन नहीं होता है। चलिए, तो यहाँ अग्नाशय हम लोग समझ गए। अब आते हैं इस छोटी आंत में। छोटी आंत में क्या है, small intestine में यह एक यहाँ पे पूर्ण पाचन होता है। क्वेश्चन पूछेगा कि हमारे Digestive system में भोजन का पूर्ण रूप से पाचन कहाँ होता है, तो small intestine यानी छोटी आंत में ही भोजन का पूर्ण रूप से पाचन हो जाता है। चलिए, इसके तीन भाग होते हैं। कौन कौन से भाग होते हैं? Duedenum, दूसरा और तीसरा illium. यही देखिए, यहाँ ये Duedenum है, ये jejunum है और यहाँ पे illium है। ठीक है, इसको समझना। illium में ये छोटा छोटा उठा हुआ एक संरचना पाया जाता है। ठीक है, यहाँ पे भोजन का पाचन तो होता ही है, साथ साथ अवशोषण यानी एब्जॉर्बम एब्जॉर्बेशन की क्रिया जो है इसी illium में होती है। ठीक है, इसी को villi बोलते हैं, villi के द्वारा एब्जॉर्प्शन होता है। यहाँ पे erepsin नामक एक एंजाइम पाया जाता है और यह erepsin इस पेप्टाइड को, जो कि यहाँ पे पेप्टाइड हो चुका था अग्नाशय में हम लोग देखे थे, इसी पेप्टाइड को एमिनो एसिड में बदलता है और एमिनो एसिड से डायरेक्ट energy का फॉर्मेशन होता है। तो protein पच कर किस रूप में आता है, क्वेश्चन ये भी पूछेगा कि protein का पाचन होने के फलस्वरूप हमें क्या प्राप्त होता है, तो एमिनो एसिड प्राप्त होता है और यही एमिनो एसिड जो है energy के रूप में बदलता है और हमें ऊर्जा मिलती है। ठीक है, चलिए अब ये भी समझ गए। अब आते हैं बड़ी आंत में। बड़ी आंत जो है इसमें जल का अवशोषण होता है, उसमें बस दो ही चीज़ बच जाते हैं, एक जल और एक अपशिष्ट पदार्थ। तो जल का अवशोषण बड़ी आंत में हो जाता है। बड़ी आंत के भाग को कोलोन कहते हैं। अब ये कौन सा भाग है, अगर हम बड़ी आंत के फिगर को हम देखेंगे इस तरह से अगर देखा जाए तो इसी भाग को हम लोग कोलोन कहते हैं। तो इसमें देखिए ये फर्स्ट वाला भाग जो एसेंडिंग ऑर्डर में है, बढ़ते क्रम में, तो इसको ascending colon कहेंगे।
ये जो है ये वाला भाग, इसको हम लोग transverse colon कहेंगे। ये वाला भाग जो है इसको हम लोग descending colon कहेंगे। ये जो वाला भाग है उसको हम लोग sigmoid colon कहेंगे। और फाइनली यहाँ जो होता है rectum, जिसको हम लोग मलाशय कहते हैं, और इसी rectum में ये जो अपशिष्ट पदार्थ है भोजन का, वो काइल के रूप में जमा रहता है, काइल के रूप में, जो कि एनस के माध्यम से बाहर निकल जाता है। ठीक है, तो हम लोगों ने सबसे पहले देखिए यहाँ पे हमारा जो भोजन मुंह में चबाने के बाद जो बना था इसको हम लोग बोलस बोलते थे। यहाँ हमारा stomach में वही भोजन काइम के रूप में आया और यहाँ काइल के रूप में आया। अब बात समझ गए, यही हमारा टोटल Digestive system है, कैसे हम लोग भोजन करते हैं और कैसे कैसे ये पाचन की क्रिया होती है और फलस्वरूप हमें energy का फॉर्मेशन होता है। हमने पहले ही बताया था कि पाचन, पाचन का मेन फंक्शन जो है, मेन काम जो है वो energy फॉर्मेशन करने में, ऊर्जा प्रदान करने के लिए ही ये पाचन होती है। ठीक है, तो ओवरऑल हम लोग सब समझ गए। ठीक है, इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा और वॉच कीजिएगा। बहुत ही अच्छी तरह से, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो इसी तरह से हम लोग शेयर करते रहेंगे। चलिए, thank you.